Hello friends, welcome to my channel prepare with ARNAB. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि CGL 2022 का TIER 1 येस्टरडे मतलब थर्टीन दिसंबर को ख़त्म हो चुका है। टोटल 40 शिफ्ट में, 40 शिफ्ट्स में एग्ज़ाम हुआ है, कंडक्ट हुआ है। तो आज हम लोग इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे कि CGL 2022 TIER 1 में कैसा पेपर कैसा आया है, डिफ़िकल्टी लेवल कैसा था <clears throat> और उसके ऊपर बेस करके मत, मतलब जस्ट एग्ज़ाम DIFFICULTY LEVEL के ऊपर बेस करके कितने सेफ SAFE ATTEMPTS होने चाहिए, कितने रॉ स्कोर होने चाहिए कि आप आराम से क्वालिफाई कर जाए। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं ARNAB MAJUMDAR, selected in I B S C I O, S S C C G L, C H S L and railways. तो आज है 14 तारीख। आज जस्ट एग्जाम होने के बाद ही हम थोड़ा एनालिसिस एक रफ आइडिया के लिए थोड़ा एक वीडियो में बना रहा हूँ, ठीक है, रफ आइडिया के लिए। इसके बाद जब आपका 19 या 22 के अंदर आपका जब आंसर किया जाएगा, आंसर की के देखने के बाद जब स्कोर आपको पता चलेगा आपके कितने रॉ स्कोर होने, होने हो रहे हैं, उसके ऊपर बेस करके मैं एक डिटेल्ड कट ऑफ वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, CUT OFF ANALYSIS प्रोवाइड कर दूंगा पच्चीस छब्बीस के अंदर, ठीक है। अगर कोई भी क्वेरी हो आप मुझे इस ईमेल में ARNAB MAJUMDAR four sixty eight at the rate Gmail dot com में आप भेज सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। CGL 2021 का भी CUT OFF ANALYSIS मैंने किया है और TIER 3 भी अभी बहुत ही जल्दी आने वाला है, शायद इसी हफ्ते में या तो नेक्स्ट वीक में आ ही जाएगा। तो CGL 2021 का फाइनल कट ऑफ भी एनालिसिस भी मैं फिर से एक बार कर दूंगा आफ्टर TIER 3। तो चैनल से जुड़े रहिए, प्लीज़ चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो जैसा कि मेरा मानना है कि इस बार जो पेपर आया था लगभग मोर और लेस लास्ट ईयर की तरह ही था, लेकिन मुझे पर्सनली लगता है रीजनिंग का लेवल थोड़ा डाउन था, रीजनिंग थोड़ा आसान आया है। लास्ट ईयर से रीजनिंग थोड़ा आसान लग रहा है, ठीक है। एटलीस्ट मुझे तो यही लगा कि रीजनिंग थोड़ा uh, मतलब थोड़ा डिफ़िकल्ट कम आया है, ईजी आया है। लेकिन इंग्लिश, जो इंग्लिश था, इंग्लिश थोड़ा कॉम्प्ले मतलब कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, थोड़ा पैटर्न में थोड़ा थोड़ा चेंज हुआ और इंग्लिश में थोड़ा टाइम टेकिंग हो रहा है और इंग्लिश में थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है, ठीक है। इंग्लिश थोड़ा कंफ्यूजिंग था और उसमें कंफ्यूजिंग यही कंफ्यूजन में यही होगा कि आप लोग ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा उस मतलब गलती कर बैठेंगे और नेगेटिव होने के चांसेस ज़्यादा है। तो इंग्लिश थोड़ा टफ टफर साइड था, मेरे, मुझे लगता है टफर साइड था 2021 से, और रीजनिंग थोड़ा ईजी था। और मैथ मोर और लेस सेम ही लगा, ठीक है, मैथ एक जैसा ही था और जीके तो जैसा आता है वैसा ही था, ठीक है, लो स्कोरिंग। तो इसके ऊपर बेस करके मैं बोल सकता हूँ कि CGL 2022 TIER 1 का पेपर DIFFICULTY LEVEL 2021 के जैसा और उससे थोड़ा इजी था, ठीक है, उससे थोड़ा इजी था, बहुत इजी नहीं और उससे टफ भी नहीं। मुझे लगता है CGL 2022 जो 2022 था वो less than equal to 2021 था, ठीक है। 2021 जैसा ही था कुछ कुछ पेपर और कुछ कुछ पेपर उससे इजी था, ठीक है। तो अब देखेंगे, अब जो मेन चीज़ ये है कि कितने लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। देखिए लास्ट टाइम सेवन के वैकेंसी था 2021 में, सेवन के वैकेंसी में मुझे जितना लग रहा है, जितना मेरा आइडिया है, 1.15 लाख, एक लाख पंद्रह हज़ार कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ था सेवन के वैकेंसी में, सेवन थाउजेंड वैकेंसी में, 2021 का बात कर रहा हूँ। इस बार वैकेंसी आपका 37 के होने वाला है, 20 के तो कंफर्म था और कल कल या परसों आरटीआई रिप्लाई आया है कि आपका पीए और एसए वाला जो वैकेंसी वो डबल होके 19,000 हो गया है। तो लगभग 30,000, अभी तो 30,000 तो कंफर्म हो गया पूरा, एक एकदम कंफर्म है 30,000 तो आएगा ही। और 37 वाला जो वायरल पीडीएफ है शायद वो भी ट्रू ही हो, क्योंकि उसके उसको जो जो लिखा है उसमें 98 पोस्टल इंस्पेक्टर बोला था, अभी लेटेस्ट आरटीआई में 98 पोस्टल इंस्पेक्टर ही था, हो गया है 49 से डबल हो गए। तो उसको मान के चले तो एग्जैक्ट जो जो नंबर वहां पे लिखा है उस वायरल पीडीएफ में उस उसी की तरह आरटीआई रिप्लाई भी आ रहा है। तो 37 के वैकेंसी अब जस्ट मतलब कुछ ही देर बाद ही आपको 37 वैकेंसी देखने को मिलेंगे, ये ऑलमोस्ट तय है। तो 37 वैकेंसी में कितने लोगों को बुलाएगा ये एक बड़ा कंफ्यूजन की बात है, क्योंकि देखिए थर्टी मतलब सेवन के जो वैकेंसी था 1.15 लाख, मतलब लगभग 15 टाइम्स, मतलब दो 2020 2021 इस ट्रेंड को देखे तो लास्ट जितने टू थ्री इयर्स का ट्रेंड को देखे तो 15 टाइम्स कैंडिडेट का सिलेक्शन होता था टीयर वन से टीयर टू तक। टीयर टू में टीयर वन से टीयर टू तक 15 टाइम्स कैंडिडेट का सिलेक्शन होता था सीट के वैकेंसी के 15 टाइम्स। अब इसके 37 के को अगर 15 टाइम्स कर दे तो मुझे नहीं लगता कि सिंगल शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो बट एसएससी अभी क्या कर रहा है, सिंगल शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट करना करने की कोशिश कर रहा है, मेंस वाला टीयर टू वाला पेपर सिंगल शिफ्ट में करने का कोशिश करता है। तो 37 के अगर 15 टाइम्स हो तो ये लगभग 5 लाख क्रॉस कर जाएगा, ठीक है, फाइव लाख सिक्स सिक्स लाख और फाइव लाख के बीच। तो अगर मुझे नहीं लगता इतना लोग आपका क्वालिफाई करेंगे, ठीक है, इतना लोग नहीं कर क्वालिफाई करेंगे। तो मुझे जितना लग रहा है अगर अगर फोर लाख अगर फोर लाख का सिलेक्शन हो, पता नहीं होगा भी नहीं, मैं जस्ट एस्टिमेट कर रहा हूँ, फोर लाख अगर मतलब कट मतलब फोर लाख अगर शॉर्ट लिस्टेड हो टीयर टू के लिए, तब तो आपका नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ, मतलब नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ बोल रहा हूँ, नाइन्टी फाइव से नाइन्टी फाइव से हंड्रेड तक आ जाएगा, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड बोल रहा हूँ मैं, नॉर्मलाइज्ड। अगर फोर लाख रहा, थ्री लाख रहा तो मुझे लगता है कि नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ आपका हंड्रेड से हंड्रेड फाइव के अंदर ही रह जाएगा, हंड्रेड एंड फाइव से ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं कि कितने लोगों को क्वालिफाई कराना है, और अगर बहुत कम लिया, दो लाख, दो लाख तो लेना ही है, अगर दो लाख लिया तो नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ मुझे लगता है वन हंड्रेड टेन से वन हंड्रेड फिफ्टीन तक वेरी कर सकता है, ठीक है। तो किसी भी हालत में मुझे नहीं लगता कि hundred and fifteen normalised marks cross करेगा, ठीक है। ये सब नॉर्मलाइज्ड मार्क्स है, ठीक है, मैंने नॉर्मलाइज्ड मार्क्स बोला, रॉ स्कोर नहीं बोला। तो 115 नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के ऊपर कभी भी नहीं जाना चाहिए, मुझे ये पर्सनली लगता है। फिर भी आंसर की आने के बाद, मार्क्स देखने के बाद मैं फिर से एक डिटेल्ड कट ऑफ एनालिसिस आप लोगों के लिए कर दूंगा, ठीक है। मेरा C H S L two thousand twenty का फाइनल कट ऑफ देख लेना, एकदम मैंने जैसा बोला था एकदम वैसा ही आपका नॉर्मल मतलब कट ऑफ गया है। आप एक बार जाके मेरे चैनल में सारे के सारे वीडियोस देखिए, आपको पता चल जाएगा कि मेरे चैनल में सिर्फ यूजफुल वीडियो ही मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा क्रेडिबिलिटी कितना है। तो 115 मुझे नहीं लगता 115 के ऊपर नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ इस बार जा सकता है। मैंने अगर टू, टू लाख सबसे कम, टू लैक्स भी शॉर्ट लिस्टेड हुआ तो भी 115 मैक्सिमम जा सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता टू लाख सिलेक्शन होगा, उससे ज़्यादा ही होगा। तो मैंने ये रेंज आपको बता दिया। और आप लोगों का जिसका भी रॉ स्कोर अभी आप, आपका सेफ अटेम्प्ट्स कितना होना चाहिए, ये तो आपके एक्यूरेसी के ऊपर भी डिपेंड करता है, को-, क्योंकि कोई कोई 90 अटेम्प्ट करके चला आएगा लेकिन उसका एक्यूरेसी बहुत ही कम देखा जाएगा। तो 90 अटेम्प्ट्स किया, उसका करेक्ट आंसर हुआ देखे फिफ्टी, फिफ्टी करेक्ट आंसर मतलब 100 मार्क्स, और आपका 40 उसका रॉन्ग चला गया, पूरा का तो पूरा तुक्का मार के चलाया 40 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन, अ, तुक्का मारेगा तो 20 माइनस हो जाएगा, तो उसका स्कोर बन जाएगा 80। मतलब 90 अटेम्प्ट करके आएगा, बोलेगा कि दोस्तों को कि मेरा 90 अटेम्प्ट है, लेकिन उसका रॉ स्कोर अल्टीमेटली आएगा 80। ऐसा करने से नहीं चलेगा, आपका एक्यूरेसी भी मेंटेन होना चाहिए। तो मुझे लगता है अगर आपका ठीक ठाक मतलब 80 टू 90% एक्यूरेसी में आपका अगर, अम, 70 प्लस अटेम्प्ट्स है, 70 प्लस अटेम्प्ट्स, 70 प्लस अटेम्प्ट्स अगर आपके 80% एक्यूरेसी में भी है तो तो भी आपका चांसेस अभी बन सकते हैं। मतलब अगर आपका रॉ स्कोर अराउंड 110 है, ठीक है, 110 है, तो आपको ज़रूर 110, 105 है, 105 से 110 अगर आपका रॉ स्कोर है तो आपको ज़रूर मेंस की प्रिपरेशन में अभी से लग जाना चाहिए। ये, ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता नहीं है कि किसी को भी पता नहीं कि 2 लाख क्वालिफाई करेगा या 1.5 लाख या 3 लाख या 4 लाख, कितने क्वालिफाई करेंगे, इसके ऊपर आपके इस बार के नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ, इसके ऊपर आपके कट ऑफ डिपेंड करेंगे। क्वेश्चन के डिफिकल्टी लेवल के ऊपर उतना भी डिपेंड नहीं कर रहा है, क्योंकि, क्योंकि डिफिकल्टी लेवल 2021 जैसा और उससे थोड़ा कम था, ठीक है। लेकिन कितने लोग क्वालिफाई करेंगे, क्योंकि इस बार वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है, कितने लोग क्वालिफाई करते हैं, कितने लाख क्वालिफाई करते हैं, इसके ऊपर आपके पूरे का पूरा का पूरा कट ऑफ डिपेंड कर रहा है। तो अगर आपके 105, 110 रॉ स्कोर है तो आपको ज़रूर आपको टीयर 2 के लिए लग जाना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि, अ, किसी का 95 रॉ स्कोर बनेगा तो उसको मतलब उसको प्रिपरेशन नहीं लेना चाहिए, ऐसा नहीं है। अगर 95 अगर डिफिकल्ट शिफ्ट में आपका 95 बन रहा है तो आपका नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ हो सकता है आपका 20 मार्क्स बढ़ के वन एंड फाइव हो जाएगा, ठीक है, वन वन फाइव हो, हो भी सकता है। तो किसी को कुछ पता नहीं है अभी। तो आपके अगर हंड्रेड, हंड्रेड एंड फाइव ऐसे मार्क्स बन रहे हैं, आप लोग ज़रूर प्रिपरेशन करते रहिए। अगर 95, 90 भी हो रहे हैं तो भी आप प्रिपरेशन मत छोड़िए। मैं ये सब यूआर कैटेगरी के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अभी कैटेगरी वाले के ओबीसी, एससी, एसटी वाले के लिए बताने के अभी टाइम नहीं आया है, आंसर की आने के बाद मैं डिटेल्ड एनालिसिस करूंगा। तो अगर 90, 95 जो भी 90 प्लस के ऊपर आपका स्कोर बन रहा है, आप यूआर कैटेगरी से, आपको ज़रूर आपको प्रिपरेशन लेना चाहिए, क्योंकि आपका काम ही है पढ़ाई करना। अगर इस बार ना भी हो, क्या आप पढ़ाई छोड़ दोगे? क्या आप कंपटीशन में नहीं उतरोगे कभी भी? नेक्स्ट ईयर का एग्जाम नहीं दोगे? ज़रूर दोगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपका स्कोर जो भी हो 90, 95, 98, 100, 115 जो भी, आपको ज़रूर आपको टीयर टू का प्रिपरेशन लेना चाहिए। मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके सारे के सारे के अभी के अभी के अभी लग जाओ, 2-3 दिन रेस्ट लेने के बाद पूरे के पूरा एकदम अच्छे से प्रिपेयर करना शुरू कर दो। क्योंकि अगर प्रिपरेशन लोगे तभी इस बार का, तो इस बार अगर बाई चांस TIER 1 क्लियर हो जाएगा तो आपको तो टीयर 2 देना ही है। अगर नहीं भी हुआ वो, वो उस, उस टाइम भी आपको ज़िंदगी में रुकता, रुकना तो नहीं है, तो आपको नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट जो भी एग्जाम आएगा सी एच एस एल में जो भी एग्जाम आएगा आपको तो बैठना ही है, आपको तो परफॉर्म करना ही है। जब परफॉर्म करना ही तो आप प्रिपरेशन क्यों छोड़े? तो इसीलिए जो भी स्कोर आए 90, 95, 100, 105, 10 जो भी आए, जो बॉर्डर लाइन में है, बॉर्डर नहीं जो भी स्कोर में है, आप लोगों को प्रिपरेशन ज़रूर लेना चाहिए। इससे आपको फ़ायदा ही होगा, नुकसान कभी नहीं होगा। तो प्लीज़ प्रिपेयर करते रहिए, इस बार का मौका बहुत ही ज़्यादा है। नाइन थर्टी सेवन के वैकेंसी, थर्टी के वैकेंसी बहुत होता है। आप आई होप आप सारे के सारे लोगों को जॉब मिल जाए, जो लोग आ, मतलब दिल से प्रैक्टिस करते हैं, दिल से आप प्रिपरेशन लेते हैं, मेहनत करते हैं, आप लोगों को जॉब एक बार इस बार लग जाए। और प्रोसेस बहुत ही फास्ट है, आप लोगों का ज्वाइनिंग भी जल्दी हो जाएगा। टीयर टू के बाद रिजल्ट भी डिले नहीं होगा। इसी मतलब दिसंबर के अंदर ही आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगा। 2023 दिसंबर के अंदर भी CGL 2022 का ज्वाइनिंग हो जाएगा, ये मुझे मेरा मानना है। और 2021 का टीयर थ्री का रिजल्ट अभी आने वाला है, कुछ ही दिन में, 5-6 दिन में आ ही जाएगा। उसके बाद उसका स्किल टेस्ट 4 और 5 जनवरी को है, उसके बाद फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगा मार्च तक, मार्च के एंड तक। उसके बाद उसका भी ज्वाइनिंग प्रोसेस फास्ट ही हो रहा है। तो एसएससी अभी बहुत फास्ट हो गया है, तो आपको पूरा का पूरा जो भी बैंकिंग कैंडिडेट्स है और जो भी अदर्स कैंडिडेट्स है, इस बार ज़्यादा वैकेंसी देख के फॉर्म भरे थे, आप लोग अगर स्कोर ठीक ठाक रहा हो रहा है, 100 के आसपास हो रहा है, आप लोग प्रिपरेशन में लग जाइए, क्योंकि ऐसा मौका आपको शायद और कभी नहीं मिलेगा। तो यही था आज का सेशन। जो लोग मेरे चैनल में प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और मेरे चैनल में जो और भी वीडियोस है, सारे के सारे लेक्चर्स है, फ्री वीडियोस है, CURRENT AFFAIRS है, आप सारे के सारे वीडियोस देखिए, कट ऑफ वीडियोस देखिए, चैनल को ज़रूर अच्छा लगेगा आपको। आप प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे सिर्फ सब्सक्राइब और लाइक he मैं उम्मीद करता हूँ। अगर वीडियो को अच्छा लगे, दूसरे वीडियोस को अच्छा लगे, चैनल अच्छा लगे, तो प्लीज़ एक बार लाइक बटन को ज़रूर क्लिक कीजिए। लाइक में और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और मेरे TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप TELEGRAM CHANNEL ज़रूर ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे मैं सारे अपडेट्स देता रहता हूँ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब आंसर की आएगा उसके बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, एनालिसिस करके, डिटेल्ड एनालिसिस करके। आज के लिए इतना ही, गुड बाय।